नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel SK job alert में। इस चैनल पे आपको रोज़ाना गवर्नमेंट जॉब और एजुकेशन से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट दी जाती है। तो चलिए दोस्तों, देख लेते हैं आज के ताज़ा अपडेट। दोस्तों, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा एक लेटेस्ट अपडेट्स आई है पुलिस कमांडो की भर्ती के रिगार्डिंग, ठीक है जी। तो इस वीडियो को दोस्तों आप शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा, जिससे कि आपको हरियाणा पुलिस कमांडो के भर्ती के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल सके। और जो मेरे दोस्त इस चैनल पे पहली बार आए वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि मेरे लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। तो चलिए दोस्तों, बिना समय वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों, ये आप देख सकते हो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया हुआ आपका, एडवर्टाइजमेंट नंबर रहेगी आपकी दो ओब्लिक दो हज़ार इक्कीस और ये आपकी Haryana staff selection commission page number सतासठ सत्तर सेक्टर टू पंचकूला, ठीक है जी। अब बात करते हैं आपके फॉर्म की डेट कब आई है, तो डेट ऑफ पब्लिकेशन ये आपके आई है नौ जून 2021 को, और आपके फॉर्म स्टार्ट होंगे चौदह जून 2021 से आपके फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। और वहीं फॉर्म की लास्ट डेट रहेगी आपकी फॉर्म फिल करने की उनतीस जून 2021, ठीक है जी। यानी कि आपको पंद्रह दिन का समय दिया जाएगा फॉर्म को ऑनलाइन फिल करने का। उसकी उसी के बाद आपको फॉर्म को सबमिट करने के बाद में आपको फ़ीस सबमिट करवानी है पाँच जुलाई 2021 तक, ठीक है जी। अब बात कर लेते हैं कि कई कैंडिडेट कहेंगे सर हमारा तो अभी रिजल्ट पेपर तो हुआ नहीं है, पर डीएमसी नहीं है और डीएमसी के बिना हमारा फॉर्म फिल नहीं होगा। तो दोस्तों इसके आप फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसकी डेट आगे भी एक्सटेंड हो जाएगी, क्योंकि सरकार को पता है कि जिन कैंडिडेट को फॉर्म फिल करना है, जिन्होंने भी प्लस टू की की है, ठीक है जी, तो उनका रिजल्ट तो सरकार ने पास कर दिया पर उनकी डीएमसी नहीं आई है, तो उससे आपका समय दे दिया जाएगा। तो अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। ये आपके पूरी डिटेल्स में दी हुई है। अब बात करते हैं आपकी इसमें कितनी पोस्ट है, तो इसमें आप देख सकते हैं आपके टोटल है पाँच सौ बीस पोस्ट हैगी मेल कांस्टेबल के लिए, ठीक है जी। तो इसके अंदर केवल मेल कैंडिडेट ही फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, फीमेल के लिए ये फॉर्म नहीं है, ठीक है जी। और ये आपकी भर्ती रहेगी ग्रुप सी की भर्ती होने वाली है। इसके अंदर पूरी डिटेल से चेक करते चलेंगे। अब बात करते हैं इसमें कैटेगरी वाइज कितनी कितनी पोस्ट दी हुई है, ठीक है जी। सबसे पहले हम बात करते हैं, ये आपकी टोटल पोस्ट है पाँच सौ बीस है, ठीक है जी। Male constable in commando wing के अंदर रहेगी। फर्स्ट बात करें तो जनरल कैटेगरी के लिए आपकी है एक सौ सतासी वैकेंसी है। नेक्स्ट एससी कैटेगरी के लिए 93 वैकेंसी है, बीसीए के लिए 72 है, बीसीबी के लिए 42 है और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए 52 है, ईएसएम जनरल के लिए 37 है, ईएसएम एससी कैटेगरी के लिए 11 पोस्ट है, ईएसएम बीसीए के लिए 11 है और ईएसएम बीसीबी के लिए 15 वैकेंसी है। ठीक है जी, तो इस तरह से आप देख सकते हो आपकी टोटल वैकेंसी है 520। जो कैंडिडेट जिस कैटेगरी से बिलोंग करता है तो अपने अपने इसमें देख सकते हैं मेरी कैटेगरी वाइज कितनी वैकेंसी आई हुई है। नेक्स्ट बात करते हैं आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है, तो इसके अंदर आप देख सकते हो आपके प्लस टू पास मांगी गई है। ठीक है जी, चाहे वो कौन से बोर्ड से इंस्टीट्यूट से हो। और सेकंड में आपके इसमें आपके दसवीं में हिंदी या संस्कृत वन से वन सब्जेक्ट से आपके पास हुए होने चाहिए। और थर्ड है आपका रहेगा इसमें आपका फिजिकल मेजरमेंट रहेगा और screening as per selection criteria रहेगा। ठीक है जी, नेक्स्ट प्रोसेस होता है आपका एज लिमिट क्या मांगेगी इसमें, तो एज लिमिट आपकी 18 से 21 साल आपकी एज लिमिट मांगी गई है फॉर ऑल कैटेगरी। ठीक है जी, और आपकी एज काउंट होगी 1 जून 2021 से। नेक्स्ट है आपका इसमें आपको पर मंथ सैलरी क्या दी जाएगी, तो ये आप जैसे इक्कीस हज़ार सात सौ से लेके आपकी उनहत्तर हज़ार सौ रुपये आपको पर मंथ सैलरी दी जाएगी और सैलरी का लेवल रहेगा आपका थ्री। अब बात करते हैं आपको एग्जामिनेशन का क्या रहेगा, तो दोस्तों इसको मैंने रीड कर लिया है। तो आपको सबसे पहले आपका इसमें फिजिकल मेजरमेंट रहेगा। ठीक है जी, ये आप देखते पीएमटी होगा पहले आपका, फिर पीएसटी होगा, फिर आपका नॉलेज टेस्ट रहेगा। अब बात करते हैं इसमें आपकी फ़ीस की डिटेल क्या दी हुई है, तो आपकी कैटेगरी नंबर वन है जब आप फॉर्म को फिल करोगे ऑनलाइन। ठीक है जी, उसमें जनरल कैटेगरी के लिए आपके यहाँ सौ रुपये फ़ीस है और अदर कैटेगरी जैसे कि एससी है, बीसी है, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से जो हरियाणा से बिलोंग करते हैं उनकी पच्चीस रुपये फ़ीस रखी गई है। नेक्स्ट बात करते हैं आपके क्राइटेरिया की क्या रहेगी। ठीक है, जो आपका रहेगा पहले फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट रहेगा। ठीक है जी, उसके अंदर आपकी हाइट मांगी गई है आपकी एक सौ पिचहत्तर सेंटीमीटर है, उसमें आपके मार्क्स भी दिए जाएंगे। ठीक है जी, तो ये आप इसमें डिटेल चेक कर सकते हैं। और जो आपकी इसमें छूट दी गई है टू सेंटीमीटर की हाइट और चेस्ट के अंदर, वो एस सी, एस टी और बी सी कैंडिडेट्स को इसमें हाइट में और चेस्ट के उसमें छूट दी गई दो सेंटीमीटर की। वही नेक्स्ट बात करते हैं तो उसमें आपका जो फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट होगा उसके अंदर आपकी हाई जंप, चिन अप्स और रेस, ठीक है जी, उसके आपके मार्क्स दिए जाएंगे जो कि आपके तीन स्टेप्स रहेंगे और आपका तीस नंबर का ये आपका फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट रहेगा, जिसमें आपका हाई जंप रहेगा आपका एक सौ सैंतीस सेंटीमीटर, ठीक है, जिसके आपको दस मार्क्स दिए जाएंगे। और आपका चिन अप्स होंगे आपके आठ, जो कि आपके मिनिमम आठ है, उसके दस मार्क्स हैं। और रेस आपकी रहेगी सात मिनट और तीस सेकंड के अंदर आपकी दो किलोमीटर की रेस रहेगी, ठीक है जी। ये आपका दस मार्क्स इसमें दिए जाएंगे। जो मेरे कैंडिडेट फिजिकल मेजरमेंट में और फिजिकल टेस्ट में क्वालिफाई करेंगे उन्हें बाद में आपके रिटन टेस्ट लिया जाएगा, ठीक है जी। ये इसमें आप देख सकते हो कंप्लीट इसमें डिटेल दी हुई है, जो कि आपके हंड्रेड क्वेश्चन रहेंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के, और आपका जो रिटन टेस्ट रहेगा वो सिक्सटी मार्क्स का रहेगा, साठ नंबर का रहेगा। और इसमें आपकी कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। और जो भी आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है जी, जो भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो आपके जीरो पॉइंट सिक्सटी यानी कि एक क्वेश्चन आपका जीरो पॉइंट सिक्सटी मार्क्स का आपका रहेगा। और ये आप कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दी हुई है, ये आप इसमें चेक कर सकते हैं। अब बात करते हैं आपके डॉक्यूमेंट कौन कौन से लगेंगे जब आप फॉर्म को ऑनलाइन अप्लाई करेंगे। तो सबसे फर्स्ट आप दे सकते हो आपको इसमें स्कैन कॉपी लगेगी, यानी कि आपको जहाँ से आप फॉर्म को फिल करेंगे तो सबसे पहले अपने डॉक्यूमेंट्स हैं, डीएमसी है, मार्कशीट है, ठीक है जी, कैटेगरी वाइज सर्टिफिकेट है, या और जो भी सर्टिफिकेट आपकी फ़ोटो है, साइन है, वो आपको मोबाइल से या कंप्यूटर से स्कैन करके पीडीएफ फॉर्म में रख लेनी है। जब आप फॉर्म फिल करेंगे तो आपको आसानी रहेगी। तो सबसे पहले आपको दसवीं की और, और सेकंड रहेगा आपका इसमें आपकी कैटेगरी वाइज जो भी आपको जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हो उसका आपको सर्टिफिकेट स्कैन करके रखना होगा। और आपको हरियाणा डोमिसाइल सर्टिफिकेट अगर आपने नहीं बनवाया तो बनवा के रख लीजिए, ठीक है जी, वो आपको जरूरत पड़ेगा फॉर्म को भरते समय। और थर्ड रहेगा आपका इसमें फ़ोटो आपकी, ठीक है जी, और फोर्थ आपका इसमें सिग्नेचर आपके स्कैन किए आपके पास होने चाहिए। और ये आप देख सकते हो अभी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आई थी, ये आपका जो भर्ती आई थी ये आपकी कल रिलीज़ की गई थी नोटिफिकेशन पंचकुला से आठ जून दो हज़ार इक्कीस को, ठीक है जी। Secretary Haryana staff selection commission Panchkula की तरफ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, ठीक है जी। तो जी मेरे कैंडिडेट को Haryana staff selection commission police कमांडो की भर्ती में सिलेक्शन लेना है तो अपनी अभी से फिजिकल की तैयारी स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है जी। क्योंकि आपको पता है सबसे पहले आपका फिजिकल होने वाला है। फिजिकल में जो कैंडिडेट्स क्वालिफाई करेंगे उन्हें ही रिटन टेस्ट में देने का मौका दिया जाएगा, ठीक है जी। तो आशा करता हूँ दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ में इसे ज़रूर शेयर करें और जो मेरे दोस्त इस चैनल पे पहले बार आए वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि मेरी लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब और एजुकेशन से जुड़ी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। अगर आपकी कोई क्यूरी है, कुछ पूछना चाहते हो तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो, मैं इसका रिप्लाई आपको ज़रूर दूंगा। और जैसे ही आपकी ऑफिशियली साइट पे फॉर्म फिल होना स्टार्ट हो जाएगा तो इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या कमेंट सेक्शन में दे दूंगा, जहां से आप इसको डायरेक्ट क्लिक करके फॉर्म को वहां से ऑनलाइन अप्लाई कर सकेंगे। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक लेटेस्ट अपडेट्स के साथ में। इसी के साथ धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।